नमस्कार, SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में कोरोना वायरस के कहर के कारण व्यापारियों की परेशानियों को देखते हुए वित्त विभाग की ओर से जीएसटी में रेगुलर रजिस्टर्ड करदाताओं को जीएसटीआर-3B जमा करने में सशर्त छूट दी गई है। अब ये रिटर्न भरने की अंतिम तारीख 24 जून है। रिटर्न जमा नहीं कराने पर 18% वार्षिक दर से ब्याज और पचास रुपए से अड़तालीस सौ रुपए जुर्माना वसूलने का प्रावधान है। करदाता ने 24 जून तक रिटर्न जमा करवा दिया है तो लेट फीस नहीं लगेगी। 24 जून के बाद फरवरी से अप्रैल तक की रिटर्न लेट जमा करवाया तो उसकी सभी छूट खत्म हो जाएंगी और पहले दिन से लेट फीस और ब्याज लगेगा। दौसा शहर के चांदा की ढाणी में दो पक्षों में खूनी संघर्ष हो गया और इस खूनी संघर्ष में एक पक्ष की ओर से फायरिंग भी की गई। इस फायरिंग में दो लोगों को गोली लग गई। फायरिंग और खूनी संघर्ष में कुल 15 लोग घायल हुए हैं। घायलों का दौसा और जयपुर के अस्पतालों में उपचार जारी है। बीती रात चांदा की ढाणी में रहने वाले दोनों पक्षों में पुरानी रंजिश को लेकर विवाद हो गया। विवाद के बाद दोनों पक्षों में मारपीट हो गई और धारदार हथियारों से एक दूसरे पर हमला कर दिया गया। इसी दौरान एक पक्ष की ओर से फायरिंग कर दी गई। इस फायरिंग में एक महिला और एक व्यक्ति को गोली लग गई। वहीं धारदार हथियारों के हमले से कुल 15 लोग घायल हो गए। राजस्थान में लगातार बढ़ रहे नए कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में शनिवार को थोड़ी राहत मिली। प्रदेश भर में आज सुबह 44 नए कोरोना मरीज मिले, जबकि कोटा में एक संक्रमित मरीज की मौत हुई। इसके अलावा चूरू में 10, जयपुर में 9, कोटा में 3, बीकानेर, दौसा, धौलपुर, जोधपुर, चित्तौड़गढ़ 12 और भीलवाड़ा में एक एक संक्रमित मरीज मिला। इन जिलों के अलावा एक संक्रमित अन्य राज्य से सामने आया है। कोरोना वायरस से फैली महामारी के दौरान पुलिस की भूमिका बेहद अहम रही है। लॉकडाउन या फिर अन्य सरकारी आदेशों की पालना करवाना उनकी बड़ी जिम्मेदारी थी। साठ फीसदी से ज्यादा का स्टाफ कोरोना के दौरान विशेष ड्यूटी में तैनात रहा। ढाई महीने में डर, भागदौड़ के साथ ड्यूटी करने वाले पुलिसकर्मियों को भी अब अवकाश की आवश्यकता है। कोरोना का खौफ भले ही कम नहीं हुआ हो, लेकिन लंबे समय से अपनों से दूर पुलिसकर्मी उनसे मिलने की जुगत में लगे हैं। पहली बार पुलिसकर्मियों को छुट्टी भी आसानी से मिल रही है। जयपुर रोड पर गड्ढे होने के कारण सरसों से भरी ट्रैक्टर-ट्रॉली अचानक पलटी खा गई और जयपुर रोड पर जाम लग गया। घटना में ट्रैक्टर चालक बाल बाल बच गया। ट्रैक्टर चालक मोहनवास गांव के समीप से ट्रैक्टर-ट्रॉली में सरसों की बोरियां भरकर निवाई आ रहा था। जाम की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और ट्रॉली को सीधा करवाकर जाम को खुलवाया। चूरू मेडिकल कॉलेज की माइक्रोबायोलॉजी लैब में अगले कुछ दिनों तक कोविड-19 के सैंपल टेस्टिंग का काम नहीं हो पाएगा। चूरू समेत पूरे जिले को जो भी सैंपल चूरू मेडिकल कॉलेज भेजे जाते थे वो अब झुंझुनू अस्पताल भेजे जाएंगे। बताया जा रहा है कि तकनीकी दिक्कतों की वजह से ये फैसला लिया गया है। इस बारे में बाकायदा एक आदेश शुक्रवार शाम को चूरू मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल की ओर से जारी किया गया था।
पाली ज़िले के रास थाना क्षेत्र के ब्यावर मेड़ता राजमार्ग स्थित धुलेट सरहद में शनिवार सुबह एक ट्रेलर की चपेट में आने से एक बाइक सवार की दर्दनाक मौत हो गई। सूचना मिलते ही रास थाना प्रभारी सुरेंद्र कुमार मैं जाप्ता मौके पर पहुँचे। मृतक का शव रास सीएससी केंद्र स्थित मोर्चरी में रखवाया गया है। प्रदेश भर में शनिवार सुबह तक मिले 10,128 कोरोना पॉजिटिव मरीजों में 2,525 एक्टिव केस बचे हैं। ये सभी मरीज़ राज्य के अलग अलग अस्पतालों में अपना इलाज ले रहे हैं। कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों पर नज़र डालें तो सात हज़ार तीन सौ चौरासी लोग उपचार के बाद ठीक हो चुके हैं, जिनमें से छह हज़ार आठ सौ पचपन लोगों को अस्पताल से डिस्चार्ज किया जा चुका है। आज सुबह 25 मरीज़ कोरोना से रिकवर हुए, जबकि सैंतीस को पूरी तरह ठीक होने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। खान विभाग के महाघोटाला के आरोपी भारतीय प्रशासनिक सेवा के पूर्व अधिकारी अशोक सिंघवी की जमानत अर्जी अदालत ने खारिज कर दी है। गत दिनों अशोक सिंघवी ने अदालत में आत्मसमर्पण किया था, जिस पर अदालत ने उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया। उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की विशेष अदालत में जमानत याचिका लगाई, जिसे आज स्पेशल जज अरुण अग्रवाल ने खारिज कर दिया। सिंघवी ने बीमारी और कोरोना का हवाला देकर जमानत देने का आग्रह किया था। जयपुर में आज साबुन की फैक्ट्री में आग लग गई। ये घटना झोटवाड़ा इलाके के रिको एरिया में हुई। आग लगने की सूचना मिलने पर दमकल की पाँच गाड़ियाँ मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाने की कोशिश शुरू कर दी। आग लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है। आग से काफ़ी नुकसान होने की खबर है। तो फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।